अगर रख तक जालक किसकी छत पर पाया जाता है पहले तो आपको यह मालूम होना चीए एक कोश्यन करने के पहले आपको मालूम होना चीए कि यह अगर तक जालक है क्या इसको अंग्रे जी ची अंदर आटेर्य प्लेक्स काता है तो मैं आपको बता दू कि यह जो रॉक और साथ कर अग तक जालक έक्र CSF क्रश्ट प्रावन CSF क्या होता है मस्तेश्क की गुहाओं में और मेरुरज्चु की गुहाओं के अंदर जो द्रब भी पाये जाता है उसको हम क्या कहते है CSF CSF को हम बोलते है Cerebrospinal Fluid अब प्रश्ण उठता है कि यह CSF जो है का डाइग्राम है और Dain Cephalon यह पूरा Dain Cephalon है तो यह इसकी फ्लोर है फ्लोर मतलब यह इसकी फर्श है और इसको हम बोलते है Hypothalamus और यह वाली जो है यह जो आप देख रहे हो यह इसकी छत है और इसको हम बोलते है Epithalamus तो क्या होता है कि Dain Cephalon की जो छत है यह Dain Cephalon की छत है इसके उपर Epithalamus है तो यहाँ पर Basically क्या पाए जाता है Anterior Corrid Plexus पाए जाता है Anterior Corrid Plexus पाए जाता है जिसको की हम इंदी के अंदर क्या बोलते है अगर्रक्तक जालक बोलते है और यही अगर्रक्तक जालक CSF का क्या करता है स्तावन करता है तो अपना प्रेशन क्या है अगर्रक्तक जालक किसकी चत पर पाए जाता है तो मैंने कहा था कि यह हमेशा Dain Cephalon की यह क्या है Dain Cephalon है Dain Cephalon की चत पर कौन पाए जाता है अगर तक ज्जा लग आजाता है तो अपना option number जो B है वो correct है तो question number 1 का B जो option है वो बिल्कुल correct है that is the diencephalon अब आजाते हैं दूसा प्रशनी यहां पर दे रखा है भूक वो प्यास का नियंत्रन कौन करता है तो देखिए हमारी body के अंदर बहुत सारे इससे functions होते हैं मैं कुछ आपको functions बताता हूँ जैसे कि उधारन के तौर पर उधारन के तौर पर भूक प्यास प्यार नफरत राइट प्लाइजर यानि कि आनंद ये जितने जो emotions हैं राइट मैं एक बाफिट से लगा दू क्या क्या चीज जैसे कि भूक, राइट, प्यास लव, हेट प्लैशर, टेंपरेचर इन सब को body के अंदर regulate कौन करता है हाइपो थेलेमस कंट्रोल करता है मतलब इन सब के जो मैंने अभी बोला है इसका जो नियनतन केंडर है वो कहाँ पर होता है हाइपो थेलेमस में तो देखते हैं कि यहाँ पर option में है क्या भूक वप्यास का नियनतन कौन करता है मेडिला अब लेंगेता हाइपो थेलेमस सेरीबेलम यानि कि अनुमस्तिश किया सेरीब्रम प्रमस्तिश तो आपको यह मालूम होना चाहिए भूक वप्यास का जो नियनतन केंडर है वो किसके पास में होता है हाइपो थेलेमस के पास होता है अब आजाओ एरेक्नॉइड मेटर किसमें पाये जाता है एरेक्नॉइड मेटर किसमें पाये जाता है तीन मस्तेशक आवरन पाए जाते हैं ये जैसे मैंने तीन आवरन बनाए सबसे बहार का जो आवरन होता है आपने सुना होगा उसको बोलते हैं डूरा मेटर बीच वाला जो होता है उसको हम बोलते हैं एरेक्नॉइड एरेक्नॉइड मेटर और तीसरा जो होता है उसको हम बोलते हैं that is known as the pya meter मैं आपको एक चीज़ सिखाता हूँ याद रखना कि brain के चारों तरफ तीन मस्टेश कावरिन पाए जाते हैं आप ऐसे याद रखे डैप, B, A, P सबसे बाहर जो होता है, वो क्या होता है आउटरमोस्ट जो होता है, वो क्या होता है डूरा मेटर, एरेक्नोइड जो मेटर होता है वो कहां पर होता है, बीच के अंदर, मिडिल के अंदर होता है और सबसे इनर जो होता है, सबसे बीतर की तरफ जो होता है वो कौन सा होता है, पाए मेटर होता है तो ये बातों तो तैय हो गई किachnoid matter क्या है तो ये एक मस्तिष गावरं है और ये मस्तिष कावरं कौन सा है बीच वाला है समझ में आ रहा है that is known as मस्तिष गावरं कितने हैं तीन है नूरा matter, अरेकnoid matter और पाया matter तो अरेकnoid matter किस में पाय जाता है क्या महिंडक में पाय जाता है, मनुष्य में पाय जाता है तीसर आप्शन में देखो कि क्या महिंडक और मनुष्य दोनों के अंदर यह पाय जाता है या जो चोथा है वो कोई नहीं तो हमेशा दया लखना है Eregnoid Matter एक मस्तिश्क आवरन है अब देखिए दूसा एक और प्रश्ण पढ़ते हैं कि वेगस तंत्रीका कौन सी तंत्रीका है ये प्रश्ण एक्जाम के अंदर बहुत बात पूछते हैं वेगस तंत्रीका कौन सी तंत्रीका है तो ये तो मालूम होना चाहिए आपको कि मानव के अंदर जो ब्रेन है उससे associated cranial nerves cranial nerves यानि की mapalia तंत्रिकाई जो है वो आपने पड़ी होगी की mapalia तंत्रिकाई कितनी जोड़ी होती है 12 जोड़ी होती है 12 जोड़ी होती है 12 जोड़ी कौन औखौन सी है िसे याद लख के para लिए उटा फग वहा मैं इसकी नंबने और है तो 10 11 और 12 राइट cranial nerves को याद करने का ये एक simple सा तरीका है that is देखिए सबसे पहली जो होती है वो कौन से होती है olfactory olfactory फिर कौन से होती है optic oculomotor right trochlear trochlear trigeminal right abducens abducens facial right auditory glossopharyngeal right glossopharyngeal vagus vagus accessory spinal accessory spinal और फिर कौन सा है hypoglossal ये मैंने आपके सामने 12 जोड़ी कापान ये तंतिका है लिखिए इनकी numbering भी कर देता हूँ 1, 2, 3, ये 4 है 5, 6, 7, 8, 9, 10 और ये 11 और ये 12 इसको याद करने का तरीका क्या है उटा, फगवह, olfactory, optic, oculomotor, trochlear, trigeminal, abducens, facial, auditory, glossopharyngeal, vagus, accessory spinal और hypoglossal अब प्रशन क्या है अपना देखिए चौथा प्रशन वेगस तंतिका कौन सी तंतिका है ये आपको ये चीज आती है उटा, फगवह आता है तो आप दस्वे नंबर के उपर देख लीजिए ये देख सकते हो दस्वे नंबर पर कौन आ रही है वेगस आ रही है ये देखो यहाँ पर भी लिखा हुआ है दस्वे नंबर पर कौन आ रही है वेगस नर्व आ रही है ये देखी तो अपना question इसी के उपर तो था कि वेगस तंत्रीका कौन सी तंत्रीका है तो फटाक से आपको यह मालूम होना चाहिए कि यह कौन सी तंत्रीका है दसवी तंत्रीका है तो यह मेरा option number जो B है वो क्या हो गया correct हो गया कि वेगस तंत्रीका दसवी तंत्रीका है अब आजाते हैं पाँचवे प्रश्न को सौल्व करते हैं पाँचवा प्रश्न देखिए पाँचवा प्रश्न आ रहा है कि भई एम्नियोट्स में कितनी जोडिक कपाल ये तंत्रिकाई होती है तो पहले तो dear students आपको ये मालूम होना चाहिए कि एम्नियोट्स क्या होता है क् एक चीज़ में बता दूँ एम्नियोट्स कोन होते हैं जिनमें की extra embryonic membranes क्या हो present हो वो सब क्या कहलाते हैं एम्नियोट्स कहलाते हैं यानि कि जिनमें की बाहाए ब्रूर्णिया जिल्या जिनमें बाहाए ब्रूर्णिया जिल्या उपस्तित हो उन्हें हम एम्नियोट्स कहते हैं और ए्मुनोट के उधारण आपके सामने लिख लेता हूं कि जितने भी reptiles होते हैं यानि की जो सरीसर्फ होते हैं और जो coyodo work के हैं उपक्षी वर्ग हैं और तीसरा जो जो mammals हैं यानि की जो इस्तंदारी वर्ग के जो सदश्य हैं वो सब क्या कहलाते हैं एमनियोट्स कहलाते हैं और जो सबसे important बात ध्यान रखने की है वो ये है कि एमनियोट्स के अंदर fix कर लो कि हमेशा ही 12 जोड़ी क्या पाई जाती है कपालिय तंत्रिकाओं कि जो संख्या होगी इनके अंदर वो हमेशा ही कितनी होगी 12 जोड़ी और ज एमनियोट्स के अंदर हमेशा fix कर लो कि कपालिय तंत्रिकाओं किसंख्या कितनी जोड़ी होगी 10 जोड़ी लेकिन एमनियोट्स के अंदर जो अपनी कपालिय tंतिकाओं या जिनकों की हम cranial nerves कहते हैं right उनकी संख्या हमेशा purity미 12 जोड़ी होगी तो देखते हैं, option के अंदर अपने, कि क्या आपने 12 जोड़ी का option आ रहा है क्या, तो M.N.O.S. में कितनी जोड़ी कपालिय तंतिकां होती है, 6, 10, 8 या 12, ये सामने आपके option दिख रहा है, कि 12 जोड़ी क्या होती ही, कपालिय तंतिकां होती है, सुनियर स्टूडेंट्स, ये जो कुछ questions है, जो NEET और AIMS के अंदर कभी पूछे गएं, उसके उपन मैंने ये वीडियो बनाया है, हम इस तरह के के वीडियो और भी लेकर आएंगे, मेरे वीडियो को देखते रहे हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक और शेर कीजिएगा, ठैंक्स अलोट, फिर मिलेंगे.